आज 5 नवंबर है और प्रत्येक वर्ष World Tsunami Awareness Day, विश्व सुनामी जागरूकता दिवस 5 नवंबर को पूरे विश्व में मनाया जाता है। सबसे पहले हम बात करेंगे कि सुनामी क्या है। तो सुनामी बड़ी लहरें हैं जो समुद्र के किनारों पर उत्पन्न होती है, जो मुख्य रूप से भूकंप से जुड़ी हुई है। कई अन्य प्राकृतिक आपदाओं की तरह सुनामी के बारे में भी भविष्यवाणी करना मुश्किल है। सुनामी लहरें अत्यधिक खतरनाक होती हैं और आमतौर पर पानी की मजबूत दीवारों की तरह लगती है। सुनामी से जुड़े जोखिमों के बारे में लोगों के बीच जागरूकता पैदा करने के लिए विश्व सुनामी जागरूकता दिवस मनाया जाता है। चूँकि प्राकृतिक आपदाओं की कोई सीमाएं नहीं होती, इसलिए संयुक्त राष्ट्र ने 5 नवंबर को विश्व सुनामी जागरूकता दिवस का सुझाव दिया और रोकथाम के प्रयासों और सार्वजनिक जागरूकता बढ़ाने में वैश्विक सहयोग के लिए अपील की। इसके विनाशकारी प्रभाव के कारण कई जीवन बर्बाद हो सकते हैं। 2004 और 2011 के वर्षों की विनाशकारी सुनामी ने यह साबित कर दिया है कि ये प्राकृतिक आपदाएं कितनी घातक हो सकती हैं। ज़्यादातर लोग सुनामी के शुरुआती संकेतों से अनजान हैं और सुनामी से उत्पन्न होने वाली लहरों के दौरान किए जाने वाली निवारण की जानकारी नहीं रखते हैं। विश्व सुनामी जागरूकता दिवस सुनामी को लेकर हमारे ज्ञान और जागरूकता में सुधार करने में मदद करता है और इससे यह भी पता चलता है कि किसी भी स्थिति में फंसे हों तो हमें कैसी प्रतिक्रिया करनी चाहिए। सुनामी दिवस पर इसके जोखिम से लोगों को जागरूक बनाने के लिए राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कई सम्मेलनों, बहस, सेमिनार, प्रश्नोत्तरी आदि का आयोजन किया जाता है। दिसंबर 2015 में संयुक्त राष्ट्र की महासभा ने 5 नवंबर को विश्व सुनामी जागरूकता दिवस के रूप में नामांकित किया। हर साल इस दिन को मनाने के लिए संयुक्त राष्ट्र सभा ने सभी देशों, सिविल सोसाइटियों और अंतर्राष्ट्रीय समितियों से अपील की। तब से प्रत्येक वर्ष 5 नवंबर को World Tsunami Awareness Day, विश्व सुनामी जागरूकता दिवस मनाया जाता है।